नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोग का स्वागत है। जैसा कि मैं हर बार कहता हूं कि जब भी कोई नया वीडियो आता है किसी न किसी फॉलोअर की रिक्वेस्ट पे, तो ऐसे ही बहुत से फॉलोअर्स ने मुझसे जानना चाहा है कि Kisan aandolan का क्या होगा। हालांकि सोशल मीडिया में काफ़ी वीडियोस हैं यूट्यूब में Kisan aandolan के बारे में, और बहुत से ज्योतिषियों ने अपनी राय भी रखी हुई है। आपको ध्यान होगा कि एक बहुत बड़ा Kisan aandolan हुआ था जो महेंद्र सिंह टिकैत ने किया था बत्तीस साल पहले, बत्तीस तैंतीस साल पहले। उस समय ग्रहों की स्थिति लगभग लगभग ऐसी ही थी जो इस समय है, और वो एक लंबा धरना प्रदर्शन चला था किसानों का, और इसके बाद महेंद्र सिंह टिकैत को उसमें सफलता मिली थी और गन्ना की कीमतों का में बढ़ोतरी हुई थी और बिजली और पानी के बिल माफ़ किए गए थे। वो सरकार की उस समय मजबूरी थी। आपको पता होगा कि मैंने बहुत बार भारत की कुंडली की कैलकुलेशन करते समय बताया है कि भारत की कुंडली में क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं और जिसका असर जो है वो एक गरीब, एक आम जनता भोगती है, क्योंकि उसके लिए एक दिन की मेहनत में उसका परिवार चलता है। तो जब ये धरना प्रदर्शन होते हैं तो उसका असर एक बहुत ही गरीब परिवार में उसका असर देखा जा सकता है। मैंने पहले भी कहा था कि जब शाहीन बाग में धरना प्रदर्शन शुरू हुआ था तो मैंने कहा था कि ये सरकार इस पे झुकने वाली नहीं है, और जो डेट बोला था उसी डेट पे ये धरना प्रदर्शन ख़त्म हुआ था।
मेरा ये मानना है कि आगे चल के आने वाले 45 दिनों के अंदर ये शाहीन बाग का मैक्सिमम बोल रहा हूँ, अधिक से अधिक 45 दिन के अंदर, हालांकि ढाई महीने हो चुके हैं। और यहाँ पे जो शनि और राहु का जो गोचर है, दरअसल राहु ये जो कुछ भी हो रहा है वो राहु के गोचर के कारण हो रहा है। और यदि हम तीनों ग्रहों के पैरामीटर्स लगाएं भारत की कुंडली में, तो आप ये मान के चलिए कि ये बहुत जल्दी ये समस्या का समाधान होने जा रहा है।
और उसके लिए कुछ हद तक कोविड ने बहुत मेजर रोल प्ले किया था, लेकिन अब जो है कोविड काफ़ी हद तक कंट्रोल होते जा रहा है और ये धरना प्रदर्शन डिफरेंट है। आइए भारत की कुंडली में देखते हैं कि ये ऐसा क्या हुआ कि मोदी सरकार ने जल्दी जल्दी फैसले लिए, काफ़ी कानून बनाए हैं। कोविड के दौरान जो पार्लियामेंट का सेशन हुआ था उसमें मैंने अक्सर बोला है कि ये जो सरकार है, जो मोदी जी की सरकार है, ये इस देश में बहुत कुछ ऐसा करने के मूड में है जो पिछले सत्तर सालों में नहीं हुआ है। और मैं समझता हूँ कि आगे आने वाली जनता जो है ना, इन कानूनों का आनंद उठाएगी जब ये सही मायने में ये इम्प्लीमेंट होंगे। और कोई भी कानून जब बनता है उसका असर आने में कम से कम दस साल लगे लगते हैं। आप ये मान के चलिए कि जो किसानों का ये जो आंदोलन है, इसमें मैं एक्ट पे नहीं जाना चाहता कि इसमें सरकार ने क्या क्या प्रोविज़न किया है। मेरा मानना है कि कहीं ना कहीं कुछ थोड़ी सी गड़बड़ी है इसमें, और इसलिए किसान जो डटे हुए हैं उनकी अपनी जगह जो मांग है वो सही है। लेकिन एस्ट्रोलॉजिकली यदि इसको हम देखें तो जब ये बिल पास हुआ उस समय चंद्रमा की महादशा में शनि के अंतर में केतु में ये बिल पास हुआ। लोकसभा और राज्यसभा दोनों में चंद्रमा की महादशा में शनि के अंतर में ये बिल पास किया गया और इसका फाइनली जो इम्प्लीमेंटेशन हुआ जाके वो सितंबर में हुआ और इसके बाद ये लोग धरना प्रदर्शन में बैठ गए। मेरा ये मानना है कि भारत की कुंडली में जो दशा, अंतर्दशा और जो गोचर का प्रभाव है उसके हिसाब से ये आंदोलन 27 जनवरी के आसपास से ख़त्म हो जाएगा। 27 जनवरी से इसका योग शुरू होता है, हो सकता है थोड़ा सा लंबा जाए, जनवरी फरवरी के एंड तक ये जाके ख़त्म होगा। और मेरे हिसाब से जो astrology के हिसाब से सरकार इसमें करीबन आठ से दस करेक्शन करेगी और इसके बाद किसानों को एक नया कानून देगी। क्या ये कानून वापस होगा? मेरे हिसाब से नहीं होगा, क्योंकि अभी बहुत से ऐसे कानून ये सरकार लाने के मूड में है और यदि वापसी के दौर में गई तो अभी तक जो कुछ भी हुआ वो सब वापस करना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से कानून तो वापस नहीं होगा, कुछ समझौता होगा। 27 जनवरी के बाद फरवरी के एंड तक ये ख़त्म होगा, जैसे शाहीन बाग का हुआ था। और जिस समय ये ख़त्म होगा उस समय मेरा ये मानना है कि भारत की कुंडली में मून की महादशा में शनि के अंतर में राहु के प्रत्यंतर में जाके ये आंदोलन अपनी शर्तों को मनवा के पूर्ण रूप से ख़त्म हो जाएगा और इसका असर आगे चल के भारत के गरीब किसानों को मिलेगा। Kisan aandolan किसानों की समस्या में कभी फिर चर्चा करेंगे, क्योंकि मैंने किसानों की समस्या, आदिवासियों को समस्याओं को बहुत बारीकी से देखा है। जो Delhi में दिखाई देता है वो ग्रामीण क्षेत्र में नहीं होता। मैं फिर कह रहा हूँ कि भारत की कुंडली में अगले दस साल बहुत संघर्ष के हैं और उस संघर्ष में हर देशवासियों को अपना सरकार को सपोर्ट करना चाहिए। हाँ, यदि सरकार गलत करती है तो पूरा जनमानस को अधिकार है कि वो अपने विचार को प्रकट करे। और जैसा कि मैंने पहले कहा था कि 2022 में, 22 और 23 में एक बहुत बड़ा धरना प्रदर्शन होगा। मेरा ये मानना है कि ये धरना प्रदर्शनों की शुरुआत 2020 में शुरू हो गई है। आगे देखते हैं क्या होगा, लेकिन Kisan aandolan जल्दी ख़त्म हो जाएगा। नमस्कार।